प्यारे बच्चों, आज की क्लास आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि भैया आज हम कराने वाले हैं Compound Interest के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। इसलिए हमने लिखा है कि भैया ये क्लास नहीं देखी तो आपके पढ़ने का कोई फायदा नहीं है। क्यों कहा है ऐसा भाई? इसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन होंगे, प्लस आपको ये भी बताया जाएगा भैया किस कॉन्सेप्ट से ये क्वेश्चन जल्दी हो सकता था, ठीक है कि नहीं? क्योंकि हम ज़्यादातर ट्रिक्स को रटने की कोशिश करते हैं, ऐसा आपको नहीं करना है। हम आपको यही बताते हैं कि भैया अप्रोच सीखिए कि कौन सा अप्रोच किस क्वेश्चन के लिए बेस्ट है और उससे जल्दी उसको सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। तो चलिए तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ और साथ ही साथ उसके कॉन्सेप्ट ही समझते चलेंगे। देखिएगा क्वेश्चन नंबर पहला काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बड़े ध्यान से समझना है भाई। क्वेश्चन है कि जोसेफ ने पंद्रह साल की और सोलह साल की दो बेटियों के नाम पर बावन हजार पांच सौ रुपये जमा किए। अठारह की उम्र में उन्हें बराबर राशि मिल जाए। इस यदि बैंक दस परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज देता है तो जोसेफ ने अपनी छोटी बेटी के नाम पर कितनी जमा राशि की थी? मतलब इसने दो पार्टों में पैसे को बांटा और पैसे को बांटने के बाद इसको जमा कर दिया बैंक में कि जब ये मेरी बेटी पंद्रह की है, अठारह की हो जाएगी, सोलह की, वो अठारह की हो जाएगी, तब मुझे क्या करना है प्यारे बच्चों, इन दोनों को बराबर बराबर राशि बांट देनी है, ठीक है कि नहीं? समझना यही था। और ये जो क्वेश्चन है प्यारे बच्चों वो काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया SSC-CGL प्री दो हज़ार बाईस में, ठीक है। डेट भी डली हुई है, कोई टेंशन आपको लेनी नहीं है। अब प्यारे बच्चों समझना क्या है इसमें, देखो बेटा ध्यान से समझना। जब बेटा अगर हम देखें कि ये बेटी पंद्रह साल की है और ये बेटी कितने की, सोलह की, तो यहां से ये अठारह की होगी, कितना टाइम लगेगा, तीन। यहां से अठारह की होगी, दो, दो और तीन में अंतर कितने का, एक का। तो आपको जरूरत नहीं है कि आप यहीं से इनका डिफरेंस देख लीजिए बेटा, कितने साल का अंतर है, एक साल का। कितने साल का है प्यारे बच्चों, एक साल का। अब मैं सीधे कुछ नहीं करना बेटा, सीधे जाना है रेट ऑफ इंटरेस्ट। रेट कितना है बेटा, टेन परसेंट। कितना है बेटा, टेन परसेंट। टेन परसेंट रेट है। टेन परसेंट का मतलब है बेटा कितना, एक बटा दस। कितना है बेटा, एक बटे दस, ठीक है। अब आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना, केवल ये समझना यहाँ पे जो टाइम है ना, जो टाइम है वही आपके क्वेश्चन को सॉल्व करेगा। तो यहां से दस से कितना हो जाता है बेटा, ग्यारह, दस और कितना बेटा, ग्यारह, ठीक है। यहां जो रेशियो आएगा ये प्रिंसिपल का रेशियो बनेगा, दो भागों में जो प्रिंसिपल बांटा उसका रेशियो बनेगा, ठीक है। कैसे बनेगा बेटा, अगर यहाँ टाइम एक साल है तो आपको पावर एक एक लगा देनी है, दो साल होता तो पावर आपको दो दो लगा देनी थी। अब आप कहेंगे सर इसको डीपली समझाइए, तो समझाएंगे, थोड़ा सा समझ लीजिए बेटा, सब्र करिएगा, हम आपको कॉन्सेप्ट बता देते हैं। तो आपका जो पी वन जो रहेगा बेटा वो आपका रहेगा टेन की पावर वन, पी टू रह जाएगा जो रहेगा आपका टेन की पावर इलेवन की पावर वन, ठीक है। और आपको पता है टेन की पावर वन टेन होगा, इलेवन की पावर वन इलेवन होगा। तो यहां से टोटल देखें तो टोटल प्रिंसिपल कितना हो रहा है बेटा, इक्कीस, जो कितने के बराबर है बेटा, बावन पाँच सौ के, ठीक है। तो यहां से जो एक रेशियो की वैल्यू आएगी बेटा वो कितनी आएगी, पच्चीस सौ, ठीक है। और इसने कहा है कि छोटी बेटी, छोटी बेटी दस, ठीक है, छोटी बेटी की रेशियो कितना बना दस, ठीक है। तो दस का गुणा कर देंगे बेटा, आपका आंसर चुटकियों में आ जाएगा, कितना आ जाएगा, पच्चीस हजार, ठीक है बेटा, कितना आ जाएगा, पच्चीस हजार, ऑप्शन नंबर डी आपका सही, ठीक है। अब आप कहेंगे सर ऐसा कॉन्सेप्ट बता दिए जिससे ये सारी चीजें क्लियर हो जाए। क्लियर होंगी बेटा, क्योंकि हम आपको क्वेश्चन कराते हैं उसके साथ कोई बच्चे के दिमाग में कंफ्यूजन ना रहे कि सर ने कहीं तुक्का तो नहीं लगा दिया। देखो बेटा, हमारा जो फॉर्मूला होता था वो होता है ए बराबर पी वन प्लस आर बट्टे कितना बेटा सौ, ठीक है। यहां से बेटा समझना ये है कि दोनों बेटियों को अगर बराबर बराबर अमाउंट मिलता है, चक्रवृद्धि ब्याज देता है, ठीक है, तो अमाउंट कब मिलेगा बेटा, अमाउंट जब मिलेगा जब बैंक में पैसा जमा होने के बाद ब्याज उस पर मिल जाएगा हमको, ठीक है। तो अगर मैं कहूँगा बेटा पी वन इसके लिए और यहाँ से दूसरा जो अमाउंट है वो पी टू के लिए, one plus R upon hundred होगा कि नहीं बेटा। तो यहाँ से ये तो क्रॉस हो गया, ये दोनों इक्वल हो जाएंगे और यहाँ से ये दोनों इक्वल हो जाएंगे, तो सारी कहानी यहाँ पे पावर में चलेगी। यहाँ एन है ये, ठीक है, क्या है बेटा, एन है, ठीक है। कहानी किस में चलेगी बेटा, पावर में चलेगी, और पावर में चलेगी तो बेटा ये P one upon P two का रेशियो बनेगा। बात आएगी नहीं समझ में। यहाँ से पावर क्या हो जाएगी बेटा, माइनस हो जाएगी। आप जानते हो कि यहाँ से इसको पंद्रह साल लग रहे थे, इसको सोलह साल, ठीक है, मतलब इसको तीन और इसका दो, अगर तीन यहाँ रखता दो यहाँ रखता तो पावर कितना बच्चा माइनस कर, भाई एक ही पावर है एम अपॉन एक ही पावर एन क्या होता है, माइनस होता है, सीधी सी बात है, ठीक है। यही कॉन्सेप्ट यहाँ पे लगा हुआ है। अब चाहे आपका सी आई इक्वल हो तब भी यही कॉन्सेप्ट काम करेगा और अमाउंट इक्वल हो तब भी यही कॉन्सेप्ट काम करेगा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बेटा। काफी सिंपल है, घबराने की आपको जरूरत नहीं है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और ये है सीजीएल मिस उनतीस एक दो हजार बाईस का, समझना है, सिंपल क्वेश्चन है। देखो प्यारे बच्चों, सीधे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो हमें एक बात तो क्लियर पता चल जाती है कि भैया वो ये कह रहा है क्वेश्चन में कि एक धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज की दर से चार वर्ष बाद ग्यारह हजार ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी रुपये हो जाती है और छह वर्ष बाद सत्रह हजार आठ सौ बीस हो जाती है, ठीक है। अब आपको करना कुछ नहीं है बेटा, ध्यान से देखना। उसने कहा है कि कोई प्रिंसिपल था बेटा, कोई प्रिंसिपल था, चार वर्ष बाद ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी हो जाते हैं। कितने वर्ष बाद बेटा, चार वर्ष, चार वर्ष बाद कितने हो जाते हैं बेटा, ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी हो जाते, ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी हो जाते, ठीक है। उसके बाद बेटा यहां से देखा जाए तो इसने कहा है कि प्रिंसिपल वही था बेटा और छह वर्ष बाद वो इतने हो जाते हैं। कितने वर्ष बाद बेटा, सिक्स ईयर, छह वर्ष बाद अगर देखें तो पैसा कितना हो जाता है बेटा, सत्रह आठ सौ बीस हो जाता है, सत्रह आठ सौ बीस हो जाता है, ठीक है। अब प्यारे बच्चों समझना, आपने अभी तक पढ़ा है बेटा, क्या पढ़ा है कि प्रिंसिपल के बाद जो पहला अमाउंट बनेगा वो भी आगे चल के प्रिंसिपल बनेगा, फिर ये अमाउंट बन जाएगा। अगर आगे और होता तो ये प्रिंसिपल बन जाता, ये अमाउंट। भाई ब्याज पे ब्याज मिलता है। सपोज कीजिए मैंने किसी से दस हज़ार लिए, दस परसेंट के ब्याज पर, तो एक हज़ार ब्याज हो गया बेटा, तो ग्यारह हज़ार अगले साल के लिए वो ग्यारह हज़ार क्या कहलाएगा प्रिंसिपल, वो पूरे टोटल ग्यारह हज़ार पर ब्याज लेगा। बात आई कि नहीं समझ में? अब समझते हैं बेटा कि यहाँ से ये प्रिंसिपल बना तो ये अमाउंट बना बेटा, बना कि नहीं बना? अब सीधा सीधा सा खेल है, देखो यहाँ से यहाँ तक का टाइम कितना है, फोर इयर्स, यहाँ से यहाँ तक का टाइम कितना बचा बेटा, टू इयर्स, टू बचा कि नहीं? समझना ये था बेटा, यहाँ से ए अपॉन पी होता है फॉर्मूले में, क्लियर बात है। तो यहाँ से देखेंगे बेटा one seven eight two zero upon क्या है बेटा, one one eight zero, eight eight zero, ठीक है बेटा। अब समझना क्या है, समझना ये बेटा जीरो से जीरो को हटा काटा जाएगा, ग्यारह कम ग्यारह इसको काटा जाएगा, और ग्यारह छिंगे छियासठ और ग्यारह दूना बाईस, मैं काट के प्रॉपर तरीके से बता रहा हूँ, ग्यारह कम ग्यारह और ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ठीक है। और यहाँ चौवन से बेटा ये कटेगा तीन बार और चौवन से कटेगा ये बेटा दो बार, क्रॉस हो गया। तो यहाँ से जो भी प्रिंसिपल था वो तीन अपॉन टू के रूप में हो रहा था, कितने साल में बेटा, दो साल में, ठीक है। तो यहाँ से अगर चार साल की बात करें तो ये इसका डबल है, पावर ऊपर जाती है, तो पावर ऊपर जाती है, इसका मतलब जो भी यहाँ प्रिंसिपल होगा वो कितना नाइन अपॉन कितना रहा होगा बेटा, फोर, तभी तो ये प्रिंसिपल ये अमाउंट बना था, ठीक है। तो यहाँ से जो भी प्रिंसिपल था बेटा वो नाइन अपॉन कितना रहा था, फोर, किसके बेटा, वन वन एट एट जीरो, ठीक है। अब इसने कहा राशि का आधा भाग बताइए, क्या बताइए बेटा, राशि का आधा भाग बताइए। तो राशि का आधा भाग हम कर देंगे यहीं से सीधा सीधा, ज़्यादा कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है। यहाँ से नौ से काटेंगे बेटा इसको, नौ एकम नौ, ठीक है, दो बचा, नौ तीय सत्ताईस, ठीक है, एक बचा नौ दूना अठारह, तेरह सौ बीस, ठीक है। यहाँ से दो बार कटा बेटा, दो का इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो प्रिंसिपल जो रहा होगा बेटा उसका आधा जो भाग रहा होगा वो रहा होगा छब्बीस सौ चालीस, कितना रहा होगा बेटा, छब्बीस सौ चालीस, ठीक है, छब्बीस सौ चालीस, ये आपका आंसर आ जाएगा बेटा। कितना बेस्ट अप्रोच मैंने आपको बताया, किसी भी क्वेश्चन को आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं बेटा, घबराने की जरूरत नहीं है। फुल कॉन्सेप्ट के साथ मैं आपको सारी चीज़ें समझाता हूँ, जिससे आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो, कोई टेंशन ना हो, कोई दिक्कत ना आए, कि बच्चे को समझ में आना चाहिए भाई, हम समझाएं और समझ में ना आए तो फिर ऐसा हमें इंटरेस्ट नहीं आता यार, ठीक है। बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट रहता है यार, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, और कुछ नहीं है, ठीक है। देखो बेटा अगला सवाल जो है किस्त के आधार पर है बेटा, कुछ नहीं है इसमें, टेंशन लेने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। केवल ये वीडियो लाने का मतलब ये था कि आपके जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है आप इतना जल्दी उन्हें सॉल्व कर सकते हैं अप्रोच लगा के, कुछ था ही नहीं, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। देखो कोई आदमी दस परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज से दो वर्ष के लिए पैसा उधार लेता है और दस हजार एक हजार नवासी की दो वार्षिक किस्तों में जमा कर देता है। यदि ब्याज की गणना वार्षिक रूप से होती है तो उधार ली गई राशि बताइए। यह सारी कहानी बनती है रेट ऑफ, ठीक है, रेट। देखो बेटा किस्त का कैसे करते हैं, किस्त को समझते हैं बेटा। मैंने कहा कितना बेटा, यहाँ से दस परसेंट, दस परसेंट की कहानी आपको पता ही बेटा कितना होती है, एक बटे दस होती है, ठीक है। यहाँ से समझना क्या है बेटा, यहाँ से प्रिंसिपल किस्त कैसे बनेंगे, दस, तो उसको कितना देना था अगले साल बेटा, कितना, ग्यारह, ठीक है। यहाँ से अगर दो साल की बात होती है तो अगले में ये कितना हो जाएगा, दस का स्क्वायर सौ, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा बेटा एक सौ इक्कीस। अब हमको क्या करना है बेटा, केवल हमको किस्त को बराबर करना है। तो अगर इसको एक सौ इक्कीस करना है तो ग्यारह का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ग्यारह का बेटा इधर भी होगा, तो ये हो जाएगा एक सौ दस और ये हो जाएगा बेटा कितना सौ, ठीक है, ये हो जाएगा बेटा दो सौ दस, ठीक है। यहाँ से किस्त की राशि कितनी आई बेटा एक सौ इक्कीस, ठीक है, प्रत्येक किस्त कितनी होगी एक सौ इक्कीस, और यहाँ किस्त जो दे रखी है बेटा एक हजार नवासी दे रखी है, ठीक है। तो ये एक सौ इक्कीस जो है एक हजार नवासी के बराबर हो जाएगा बेटा, ठीक है। यहाँ से मल्टीप्लाई देखे तो कितने टाइम हो रहा है बेटा, नौ टाइम, ठीक है। तो यहाँ से जो प्रिंसिपल रहा होगा बेटा नौ का मल्टीप्लाई कर देंगे बेटा, कुछ नहीं है इसमें, जीरो नौ और अठारह, अठारह सौ नब्बे क्या रहा होगा बेटा प्रिंसिपल रहा होगा, जो कि आपका परफेक्ट तरीके से आंसर हो जाएगा। कोई डाउट तो नहीं है, कोई समस्या तो नहीं है, ठीक है। अब देखिएगा ध्यान से, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बेटा। घबराने की जरूरत आपको नहीं है, ज्यादा क्वेश्चन मैं इस वीडियो में नहीं करा रहा, लेकिन आपका जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा कि सर ऐसे क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व किया जाए, ठीक है। अब आप सोचें कि और इससे ज़्यादा अप्रोच जल्दी हो सकता है तो नहीं होगा, जितना मैं अप्रोच बता रहा हूँ उससे ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व जल्दी नहीं होगा, क्योंकि मैंने बहुत सारी गणनाएं करके देख ली कि इससे ज़्यादा जल्दी क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा, ठीक है, समझना। देखो अगला जो क्वेश्चन है काफ़ी सिंपल है बेटा, ये है कि एक मोबाइल फ़ोन 79,860 रुपये के नगद भुगतान या डाउन पेमेंट, या तो नगद दे दो इतने, या फिर पहले डाउन पेमेंट कर दो साठ हज़ार, ठीक है, और शेष धनराशि को तीन वार्षिक किस्तों में बांध दो। यदि दुकानदार दस परसेंट वार्षिक दर से ब्याज देता है तो वार्षिक रूप से सही हो जाता है ब्याज, मतलब ईयरली जा रहा है, तो प्रत्येक किस्त की राशि बताइए। ये है बेटा S S C C H S L दो हज़ार इक्कीस का। अब ये मैं सोचना कि सर क्वेश्चन जो था सिंपल सी जी एल मेंस में था और सी एच एस एल में हार्ड है, यही मैं देख रहा हूँ यार दो तीन साल से सी एच एस एल हार्ड दे देता है, सी जी एल में सिंपल आ जाता है, ठीक है। देखो बेटा करना क्या है, कुछ नहीं है बेटा, समझना ये है कि सपोज करो कि मोबाइल की जो कीमत थी, सपोज क्या दे रखी है बेटा सेवन नाइन एट सिक्स जीरो दे रखी है, ठीक है, उसमें से साठ हजार रुपये डाउन पेमेंट दे दिया, ठीक है, तो उन्नीस आठ सौ साठ बचा बेटा, कितना बचा, उन्नीस आठ सौ साठ, ठीक है। अब ये हो गया बेटा आपका प्रिंसिपल, क्या हो गया प्रिंसिपल। अब इसी पे क्या लगेगा आपका किस्त बनेगा, इसी पे किस्त बनेगा। अब यहाँ से देखिए बेटा किस्त की कहानी कैसे बनेगी, किस्त की बना कहानी बनेगी रेट के अकॉर्डिंग। और यहाँ से देखिए बेटा तो रेट जो है वो कितना है टेन परसेंट, टेन परसेंट का मतलब कितना है एक बटे दस, ठीक है, हजार से दर्द लेता है। तो यहाँ से अगर बेटा देखें तो पहला साल पहली किस्त, दूसरी किस्त और ये बेटा क्या बनेगी तीसरी किस्त, ठीक है। दस से जो किस्त हुई कितनी बेटा ग्यारह, अगले साल में स्क्वायर हो जाएगा बेटा कितना हो जाए, थोड़ा सा गैप देख के लिखता हूँ क्योंकि आगे भी मुझे यहाँ लिखने की जरूरत पड़ेगी। दस से कितना बेटा ग्यारह, ठीक है। यहाँ से अगले साल के लिए स्क्वायर हो जाएगा दस का स्क्वायर सौ और इसका हो जाएगा एक सौ इक्कीस, ठीक है। इसका हो जाएगा बेटा एक हज़ार और ये हो जाएगा तेरह सौ इकतीस, ठीक है बेटा। तो हमें करना कुछ नहीं है, केवल समझना इतना है कि किस्त तेरह सौ इकतीस की बननी है तो ये भी तेरह सौ इकतीस करना, तो ग्यारह का गुणा इसमें तो ग्यारह का बेटा इसमें हो जाएगा, ये ग्यारह सौ हो जाएगा, ठीक है। और तेरह सौ इकतीस इसको बनाना है तो एक सौ इक्कीस का गुणा इसमें करेगा, तो एक सौ इक्कीस का गुणा इसमें करेंगे बेटा तो ये हो जाएगा बारह सौ दस, सिंपल सी बात है, ठीक है। यहाँ से किस्तें बराबर हो गई, किस्तें क्या हो गई बराबर हो गई, ठीक है। अब बेटा करना क्या था, करना कुछ नहीं था। अब ये राशियों को आप जोड़ लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से जोड़ेंगे इनको बेटा जीरो का जीरो, यहाँ एक का एक, दो और एक तीन, ठीक है, और यहाँ से भी एक दो और ये तीन, तैंतीस सौ दस हो जाएगा, ठीक है। प्रिंसिपल कितना बेटा तैंतीस सौ दस, और वहाँ प्रिंसिपल कितना बताया जा रहा है बेटा आपको उन्नीस आठ सौ साठ, ठीक है। इसका मतलब ये इसका sixty zero zero six time है, कितना है सिक्स टाइम। आपको कुछ नहीं करना है बेटा, तेरह सौ इकतीस में छः का गुणा कर देना है बेटा, आपका आंसर चुटकियों में आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, ठीक है। इसी से पता लग जाएगा सिक्स कहाँ आ रहा है पीछे इस वाले में, ठीक है। बात आएगी, लेकिन मैं ऐसा कॉन्सेप्ट कभी नहीं बताता हूँ बच्चों को कि लास्ट में सिक्स में चोरा बता दीजिए। बहुत सारे टीचर, बड़े बड़े यूट्यूबर्स वो आपको बताते हैं, कभी कभी ऐसा हो जाता है बेटा वो अप्रोच काम नहीं करता, डबल दे देगा सिक्स, फिर ढूंढते रहना। इससे तो सिंपल सा, गलत नहीं करना, जल्दबाजी में गलत नहीं करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी अच्छा बेटा, बड़ी ध्यान से इसको समझना है, और लास्ट जो क्वेश्चन आएगा वो तो धमाका कर देगा, उसका तो बेहतरीन कॉन्सेप्ट मैं आपको समझाने वाला हूँ बेटा, ठीक है। देखो समझना, पांचवा क्वेश्चन है, रुपये आठ हजार की राशि पर निश्चित चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन वर्ष में प्राप्त साधारण ब्याज, ठीक है, छत्तीस सौ है। यदि ब्याज की दर आठ माह प्रति दर पर गणना की जाए, ठीक है, चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज, ठीक है, साधारण ब्याज की दर से साधारण ब्याज जो प्राप्त हो रहा है वो कितना हो रहा है बेटा छत्तीस सौ।
तो जो छत्तीस सौ में प्राप्त हो रहे हैं बेटा वो कितने पर, आठ हज़ार गुणा कितना बेटा सौ, दो जीरो से दो जीरो जाएगा, यहाँ से एक जीरो भी जाएगा, आठ चौका बत्तीस, आठ पंजे चालीस, फोर्टी फाइव परसेंट हो गया, फोर्टी फाइव परसेंट तीन साल में। कितने साल में, तीन साल में। तो इसका मतलब पर ईयरली कितना बना बेटा, पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट हो गया। अब यहाँ से समझ में ये आता है बेटा, अगर पंद्रह परसेंट हो गया, कितना हो गया बेटा, पंद्रह परसेंट, और फिर कह रहा है कि आठ माह के लिए दो साल के लिए। अब समझना क्या है बेटा कि जब हमसे आठ माह की कह रहा है, देखो यहाँ समझाता हूँ ऑप्शन के साथ, आठ माह की का आठ बट्टे कितना बारह, चार दूनी आठ, चार थी कितना बेटा बारह। तो जो भी रेट होती है उसमें टू अपॉन थ्री का क्या कर देते हैं बेटा मल्टीप्लाई, तो तीन पंजे पंद्रह, पाँच दूना दस, रेट कितनी बन जाएगी बेटा टेन परसेंट, टेन परसेंट बन गई, टेन परसेंट बन गई और दो साल के लिए आठ माह पर देता है, तो दो साल में कितने बेटा चौबीस महीने, तो आठ तीन चौबीस, तो टाइम कितना बना बेटा तीन साल, टाइम कितना बना तीन साल। अब कुछ नहीं बेटा, टेन परसेंट की दर से तीन साल का चक्रवृद्धि ब्याज बताना है। तो आपको क्लियर सी मैं एक बात बता दूं बेटा, अमाउंट बताना है, अमाउंट बताना है तो तेरह सौ इकतीस होगा भाई। टेन परसेंट का कितना होता है तीन साल का, तेरह सौ इकतीस, दस से ग्यारह, दस से ग्यारह, दस से ग्यारह, ठीक है। बाद राशि क्या होगी, अमाउंट बताना है, तो तेरह सौ इकतीस, ठीक है, कितना बेटा तेरह सौ इकतीस, ठीक है। आठ हजार की राशि पर हमें क्या करना है बेटा, तेरह सौ इकतीस यहाँ पे निकालना है, ठीक है। बात आएगी नहीं समझ में, और बटे हो जाएगा यहाँ पे बेटा कितना एक हज़ार। बात आएगी नहीं समझ में, एक हज़ार, एक हज़ार क्यों होगा, कारण तो उसका यही है बेटा कि कारण यही रहेगा कि एक हज़ार प्रिंसिपल हमारा होगा। देखो टेन परसेंट की बात होती है तो टेन से कितना इलेवन, तीन साल के लिए बेटा, तो यहाँ हो जाएगा अगर रेट सेम है तो एक हज़ार हो जाता है प्रिंसिपल और ये हो जाता है बेटा तेरह सौ इकतीस, ठीक है। तो यहाँ से ये इसका एट टाइम क्रॉस होगा और एट का मल्टीप्लाई करके आप मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर बताएंगे कि इसका आंसर क्या रहेगा, ठीक है। और ये सी एच एस एल का क्वेश्चन है दो हज़ार इक्कीस का, घबराने की आपको जरूरत नहीं है बेटा, बहुत ही बेसिक तरीके से मैंने आपको यहाँ पे समझा दिया है, ठीक है। अब समझते हैं लास्ट क्वेश्चन जो कि इस क्लास का बहुत ही बेहतरीन और कॉन्सेप्ट भी समझना है उसका हमें, ठीक है बेटा। इसके लिए हम दो पेज लेते हैं, एक ब्लैंक पेज भी लेते हैं जिससे आपको कॉन्सेप्ट को समझा सकें बेटा, सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आएंगी। देखो मैं चाहूँ तो इसको चुटकियों में करके आपको बता सकता हूँ, लेकिन कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है। देखो पहले सीधे चलेंगे बेटा कॉन्सेप्ट की तरफ, और अगर कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो धुआं उड़ा देंगे, धुआं, ठीक है, धुआं। देखो बेटा धुआं उड़ा देंगे, ठीक है।
मैं कह रहा हूं कोई प्रिंसिपल है बेटा, ठीक है, जिसकी रेट है आर परसेंट, ठीक है, दो साल के लिए, केवल कित किसके लिए, टू इयर्स के लिए समझ रहे हैं, ठीक है, दो साल के लिए, ठीक है, और यहाँ भी आर कितना हो जाएगा, आर परसेंट, ठीक है। तो मैं आपसे कहूँ कि बेटा इसका ब्याज कितना होगा, तो आप कहेंगे sir P into R percent होगा कि नहीं होगा, ठीक है। और फिर मैं कहूँ कि इसका कितना होगा, तो आप कहेंगे sir P into R percent होगा, होगा कि नहीं होगा, ये कॉन्सेप्ट तो पता है, सीधी सीधी सी बात है। लेकिन बात आती है जब हम नेक्स्ट ईयर में गए तो पी इंटू आर तो था बेटा और आर परसेंट ही इसका निकाला, तो क्या ये principal P into R percent का स्क्वायर नहीं हो गया, हो गया कि नहीं हो गया ना। तो हमें केवल कॉन्सेंट्रेट करना है आर स्क्वायर पर दो साल के लिए। अगर चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का जो अंतर दे रखा है, देखिए यहाँ से होता है पूरा अमाउंट, यहाँ से होता है पूरा अमाउंट, ठीक है, यहाँ से होता है केवल सी आई, और ये होता है बीच में लास्ट वाला जो अंगूर है ये होता है बेटा आपका सी आई और एस आई का डिफरेंट दो साल का, ठीक है। अब समझना क्या था बेटा, समझना हम सीधे क्वेश्चन को चाहते हैं कि हमें कुछ नहीं करना बेटा, केवल ये ध्यान रखना है कि किसी राशि पर पंद्रह परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज की दर से प्राप्त दो वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर जो दे रखा है वो वन नाइन फोर फोर दे रखा है, इसी राशि पर इसी अवधि के लिए, टाइम भी वही है, राशि भी है, दस परसेंट वार्षिक दर से होने वाला प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करें। तो हमें पहले चाहिए सिंपल से तौर पर बेटा क्या चाहिए, हमको चाहिए प्रिंसिपल। प्रिंसिपल निकालेंगे कैसे, हमको पता है जब हम दो साल की बात कर रहे हैं बेटा तो यहाँ से आर परसेंट का स्क्वायर होगा तो पंद्रह परसेंट, ठीक, तो पंद्रह परसेंट का यहाँ पे अगर स्क्वायर होगा होगा बेटा तो ये आ जाएगा टू टू फाइव परसेंट, ठीक है, और एक परसेंट के लिए नीचे लग जाएगा सौ, मतलब यहाँ से जो ब्याज का अंतर आएगा two point two five percent आएगा, जो two point two five percent जो है बेटा वो उन्नीस सौ चौवालीस के बराबर, ठीक है। तो यहाँ से पॉइंट कटा और जीरो आ गया और परसेंट हटा तो दो जीरो और आ जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ से ए प्रिंसिपल जो है हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट जो प्रिंसिपल है बेटा वो आ जाएगा आठ छः चार डबल जीरो, छियासी हज़ार कितना आ जाएगा बेटा चार सौ। मैंने कैलकुलेशन ऑलरेडी कर रखी है, आप काट सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी, सिंपल सा पैटर्न है, ठीक है बेटा। यहाँ से ये प्रिंसिपल आ गया। अब इसने कहा है कि दस परसेंट की वार्षिक प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज, तो दस से मैंने कितना बताया था ग्यारह बेटा, दस से कितना बताया था मैंने ग्यारह, और क्यों करेंगे तो तेरह सौ इकतीस हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब यहाँ से जो ब्याज मिल रहा है वो thirty three point one percent मिल रहा है, थर्टी थ्री एक हज़ार पे कितना thirty three point one percent. तो यहाँ से हमें अगर ब्याज निकालना है बेटा eight six four double zero, ये हो जाएगा thirty three point one percent. निकाल दीजिएगा इसका बेटा, आंसर आपका चुटकियों में आ जाएगा। चक्रवृद्धि ब्याज पूछा आपसे, ठीक है, बात आई कि नहीं समझ में। अब आपको ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं, केवल इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में या मल्टीप्लाई करके लिख के बताना है कि क्या होगा। और आपसे बेटा हम्बल रिक्वेस्ट, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। And thank you for watching my video.